Hey everyone, welcome to my channel recipes at random. चलिए आज बनाते हैं एक बड़ी ही अमेजिंग सी टेस्टी रेसिपी। इसे देखिए, देख रहे हैं आप, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, मुंह में बिल्कुल पानी आ जाएगा इसे देखकर। इसमें broccoli है, इसमें mushrooms हैं और इसमें चीज़ है, इसमें एग्स हैं। ये बिल्कुल कंप्लीट मील है। इसके साथ आपको किसी रोटी पराठे की ज़रूरत नहीं है। इसे बना कर देखना, आपके बच्चों को इतनी पसंद आएगी कि वो रोज़ रोज़ इसी डिश को बनाने की आपसे फरमाइश करेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। आसान सी डिश है बिल्कुल। इसे बनाने के लिए मैंने broccoli ले ली है और ले लिए हैं mushrooms. अच्छे से क्लीन करके मैंने इस तरीके के फ्लोरेट्स निकाल लिए हैं, mushrooms बिल्कुल साफ़ कर लिए हैं। अब इनको चॉपिंग कैसे करनी है एक बार देख लेते हैं। तो जो broccoli है ना, इसके ये बड़े बड़े से टुकड़े हैं, तो इनको आपको फ्लैट पीसेस में थोड़ा सा काट लेना है। पतले, मतलब मोटे मोटे ना रहे, ऐसे पतले पतले फ्लैट पीसेस में। देखिए ये मोटा सा है, इसको बस सेंटर से काट लिया, फ्लैट फ्लैट हो जाए कि आसानी से कुक हो जाए और पीसेस बड़े भी रहें कि आपकी रेसिपी में दिखाई पड़े। बस इस तरीके से आपने चॉप कर लेना है। अच्छा, mushrooms को भी आप काट लो, आ, कोई छः पीसेस में, कोई आठ पीसेस में। जैसे छोटा मशरूम है तो आपने सिक्स पीसेस में काट लेना है, बड़ा मशरूम है तो उसको एट पीसेस में काट लो। तो इस तरीके से सारी चॉपिंग आपने रेडी करके रख लेनी है। ये दोनों चीज़ें मेरी कट गई हैं, इनको मैं रख लेती हूँ साइड में। अब अच्छा, मेरे पास ये मोटी वाली एक मिर्च है, कुछ स्प्रिंग अनियन भी मैंने काट करके रख लिए हैं। तो मोटी वाली मिर्च को भी मैं चॉप कैसे करूँगी देख लो। अगर आपके पास हो तो डालना, कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो पर्टिकुलरली मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ आप भी वही, मेरे पास थी तो मैं ये ऐड कर रही हूँ। तो ये अगर आपके पास हो तो डाल लेना, अच्छी लगेगी। और इसके मैंने सीड्स इसलिए निकालने की बहुत तीखी ना हो जाए, इसके लिए मैं निकाल दिए हैं। और इस तरह से इसको चॉप कर लो। थोड़ा ऐसे गोल गोल पीसेस में डाल रही हूँ कि अच्छे से शायद एक कुछ रेड कलर ऊपर से आएगा, थोड़ा सा कलर भी अच्छा लगता है उसमें, तो ये अच्छा लगेगा और टेस्ट में भी काफ़ी अच्छी लगेगी। और गार्लिक ले लिए हैं देखिए, तो इसको मैं ग्राइंड कर लीजिए या फिर आप कद्दूकस कर लो, तो एक छोटा चम्मच गार्लिक का पेस्ट बनना चाहिए। तो हमारी सारी सब्जियां रेडी हो गई हैं। मैंने तीन अंडे ले लिए हैं इस रेसिपी के लिए। तो इतनी सारी सब्जियां हैं, तीन अंडे हैं, तो इसमें आप आराम से आप चार लोग नाश्ता कर सकते हैं बहुत आराम से। तो एक कढ़ाई ले ली है मैंने, डाल दिया है उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल। तो ऑयल जो भी आप खाते हो वो ले लेना। उसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच गार्लिक। वही गार्लिक जो था ना, बस मैंने उसे ग्रेट कर लिया था, तो बस एक छोटा चम्मच मैंने गार्लिक ऐड कर दिया। उसके बाद डालूंगी मैं इसमें जिंजर और ग्रीन चिली का पेस्ट। तो जिंजर को छील करके और हरी मिर्च के साथ ग्राइंड कर लो तो आपको जिंजर और ग्रीन चिली का पेस्ट मिल जाता है। तो करीब आधा छोटा चम्मच मैंने ऐड कर दिया। हल्का सा भून लो। फिर मैंने इसमें स्प्रिंग अनियन ऐड कर लिया है, इसे भी हल्का सा भून लेंगे।
इसमें कुछ ज़्यादा मसाले हैं ही नहीं, जो नॉर्मल हम लोग मसाले खाते हैं ना, कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही बहुत अच्छी बनती है। अच्छा, इसके लिए आप एक अच्छा सा नाम मुझे ज़रूर से सजेस्ट करना कि इसको एक अच्छा सा नाम आप क्या दे सकते हो। मुझे तो समझ नहीं आ रहा था भाई इसका नाम क्या दे देना है, ये omlette में भी नहीं आ रही है। ये एक बड़ी टेस्टी सी डिफरेंट सी डिश थी, इसका टेस्ट ही बहुत ही अच्छा था, चीज़ की वजह से, mushrooms की वजह से, बहुत ही बढ़िया। अच्छा, इसको हम भूनेंगे, हम mushrooms को कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पर, बहुत लो फ्लेम पर। अच्छा, मैंने नमक ऐड कर दिया हल्का सा, और इसमें काली मिर्च का पाउडर भी मैं ऐड करूँगी। और mushrooms को हमेशा मीडियम फ्लेम पर ही कुक करना, मशरूम बहुत पानी छोड़ते हैं, हल्के से मशरूम सॉफ्ट हो जाए फिर हम इसमें अपनी brocali डालेंगे, क्योंकि brocali का जो क्रंच होता है ना वो थोड़ा सा अच्छा लगता है। तो mushrooms हल्के से सॉफ्ट हो जाए, बस मीडियम फ्लेम पे ऐसे भून लेना, पानी छोड़ेंगे फिर सूख जाएगा पानी। देखिए पानी, बस पानी सुखाने तक आपने इसको कुक करना है। सॉफ्ट हो गया है मशरूम और बड़ी जल्दी मशरूम पक जाता है, कोई बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए पानी बिल्कुल सूख गया है, नीचे का पानी दिख रहा है, बिल्कुल सूख गया। तो बस अब जो भी मैंने सब्जियां चॉप करके रखी थी ना, brocali है, मोटी वाली मिर्ची है, सब कुछ डाल दिया है इसमें। बस अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से मिक्स कर लो। उसके बाद करीब इसे हम पाँच मिनट के लिए कवर करके कुक कर लेंगे। बस हल्की सी जो आपकी brocali है ना वो सॉफ्ट हो जाए। mushrooms में हमने ऑलरेडी थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दिया था, तो इसलिए वो brocali के साथ भी अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब आपको एक्स्ट्रा सॉल्ट इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। कवर करके करीब चार पाँच मिनट के लिए आप इसे कुक कर लो। बस पाँच मिनट में हल्की सी brocali आपकी सॉफ्ट हो जाएगी। बहुत ज़्यादा इसे ओवर कुक करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस ये देखो, देखा बिल्कुल सूखी सूखी सी सब्जियां लग रही हैं, कोई नीचे पानी नहीं है, कुछ नहीं। तो बिल्कुल बढ़िया हमारा जो ये नीचे का बेस है ना बनकर रेडी हो चुका है। गैस अभी ऑन है, मैंने बंद नहीं की है। अब मैंने तीन अंडे अलग से ले लिए हैं और उसमें डाल रही हूँ नमक। तो नमक जो है ना मैं ऐसे डालती हूँ कि एक अंडे के लिए एक पिंच नमक, तो तीन अंडे हैं तो तीन पिंच नमक समझ लो। और थोड़ी सी मैंने लाल मिर्ची ऐड कर दी है, तो बस अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लेना। मैंने करीब आधा छोटा चम्मच ऐड किया, अच्छे से बीट कर लो। उसके बाद इसे धीरे धीरे करके ना पूरी सब्जियों पे चारों तरफ से ऐसे पोर कर दो कि सारी सब्जियां इससे अंडे से कवर हो जाएं। इस तरीके से हल्का सा हिला दो कि वो बैटर जो है ना, एग का जो मिक्सचर है वो पूरी जगह में ऐसे ऐसे आ चला जाए। और उसके बाद कवर करके बिल्कुल सिम पे हम इसे कुक करेंगे। और ये मैंने चीज़ ले लिया है, वही चीज़ है जो पिज़्ज़ा चीज़ होता है ना, बस सिंपल वही चीज़ है जो आपका चीज़ पिज़्ज़ा के लिए आता है मार्केट में, जो ब्लॉक में आता है, उसे मैंने ग्रेट करके रख लिया है। और ये देखो पाँच मिनट में ये बिल्कुल anda जो है ना बिल्कुल अच्छे से कुक हो गया है। उसके बाद इसको हम कवर कर देंगे चीज़ से। तो इसके ऊपर अच्छे से चीज़ स्प्रेड कर दो। बच्चों को चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आता है और इसमें इस रेसिपी में पर्टिकुलरली चीज़ का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ज़रूर से इसे ऐड करना और अच्छे से कवर कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं अब तक तो सब्सक्राइब कर लो यार, अभी तक किस बात का इंतज़ार कर रहे हो, सब्सक्राइब कर लो फटाफट से ऐसी बहुत सारी टेस्टी अमेजिंग रेसिपीज़ देखने के लिए। और ये देखो हमारा चीज़ मेल्ट हो चुका है, ऊपर से मैंने डाल दिया है हल्के हल्के से चिली फ्लेक्स, कुटी वाली जो मिर्च होती है ना, बस मैंने वो ऐड कर दी। इसे बनाओ यार, ये बहुत बहुत ज़्यादा अमेजिंग मतलब रेसिपी है, ये बहुत टेस्टी बनी थी। तो हमारी बिल्कुल बनकर रेडी है। जैसी चीज़ मेल्ट हो जाए ना, गैस ऑफ कर देना, आपकी रेसिपी बनकर बिल्कुल रेडी है। बस इसे बनाओ, खाओ, पियो, एंजॉय करो। और इसे आप मतलब एक कंप्लीट मील है ये, बहुत ही हेल्दी है। बच्चे जो अंडे नहीं भी खाते हैं उन्हें भी ये बहुत पसंद आएगी। इसके अंदर सब्जियां हैं, ब्रोकली है, mushrooms है, और हर चीज़ का अपना जो फ्लेवर है ना वो बहुत बहुत अच्छा आता है इसमें। और जानते हैं आप, बच्चों को जो चीज़ जिस चीज़ में मिल जाए तो वो तो उनको कमाल ही लगती है। तो इसमें चीज़ स्पेशली इसके साथ बहुत अच्छे से ब्लेंड करती है। तो ये देखो कितनी बढ़िया हमारा बाइट इसमें से निकल के आता है ब्रोकली के साथ में। तो इसे ज़रूर से बनाना और मुझे आप इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, इंस्टा पे टैग कर सकते हो रेसिपी, और इसमें फीडबैक मेरे साथ ज़रूर से शेयर करना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। खाओ पियो, एंजॉय करो। Thanks for watching, bye bye.